हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि आपको NPS account कहां पर ओपन करना चाहिए। आप जानते हैं कि आपके पास तीन सीआरए हैं, NSDL जिसे आप प्रोटीन कहते हैं, CAMS और KFINTECH। अब सवाल आता है कि आपको किसके साथ जाना चाहिए। तो हम पहले ये जानेंगे कि आपको किसके साथ जाना चाहिए और दूसरा यह भी जानेंगे कि क्यों जाना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं कुंवर जयंत सिंह आपके अपने चैनल finance की पाठशाला में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए या अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है, चैनल को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा और साथ में इस वीडियो को Like भी जरूर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की पाठशाला। तो हम पहले बात कर लेते हैं कि आपको अकाउंट कहाँ ओपन करना चाहिए। दोस्तों, अगर मेरी राय माने तो आपको अकाउंट ओपन करना चाहिए NSDL की वेबसाइट पर जाकर। और कैसे कर सकते हैं इसको मैं छोटे से क्लिप में आपको दिखा देता हूँ और पूरी प्रोसेस अगर आप कहेंगे तो मैं किसी और वीडियो में दिखा दूंगा। तो यहाँ पर चलता हूँ मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर। यहाँ पर मैं ओपन करूँगा अपना गूगल और आपको यहाँ पर लिखना है E N P S N S D L। तो जो पेज आपको ओपन हो जाए पहले आप उसे क्लिक कर लीजिएगा। हाँ, तो ये देखिए पहली वेबसाइट आपको दिख रही है E N P S N S D L, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। अगर कहीं आपको प्रोटीन लिखा दिख जाए तो घबराइएगा नहीं, क्योंकि आप जानते ही हैं कि NSDL और प्रोटीन अब एक ही है। तो यहाँ पर देखिए पूरा वेबसाइट NPS राइट्स की तरफ से eNPS account। तो अगर आपका E N P S account open होगा तो सीधा सीआरए पे ओपन होगा। तो बीच में जो भी आपके पीओपी होंगे या डीडीओ तो होंगे नहीं यहाँ पर, अगर आप स्वयं इंडिविजुअल अकाउंट ओपन कर रहे हैं, जिसको हम लोग all citizen of India account भी कहते हैं, तो पीओपी अगर E N P S account open होंगे सीआरए पर तो पीओपी के चार्जेज आपके बचेंगे। अगर आपके पीओपी के थ्रू हो रहे हैं तो वहाँ पर पीओपी के कुछ चार्जेज होते हैं, लेकिन उससे आपको कुछ सुविधाएं भी मिल जाती हैं। तो अभी पीओपी कौन से हो सकते हैं, देखिए यहाँ पर to view the list of empanelled POPs, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लगभग तिरालीस आपको बैंक दिखेंगे जो पीओपी के रूप में इम्पैनल्ड हैं, इससे जुड़े हुए हैं। तो आप अपने नियर या किसी से भी यहाँ पर अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, या जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो वहाँ पर इसमें से किसी को भी चुन सकते हैं। और इनकी जो ब्रांच होती है उसे हम पीओपी एसपी कहते हैं, POP point of presence, SP service provider.
तो यहाँ पर आप ओपन कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर फ़ायदा क्या होने वाला है इस पर हम बात कर लेते हैं। देखिए, अगर आप गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रयासरत हैं तो आपको NSDL में अकाउंट ओपन करना चाहिए। यहाँ पर आपका एक बचत हो जाता है। जब आपको सब्सक्राइबर शिफ्टिंग करवाना होगा तो सिर्फ आपको सब्सक्राइबर शिफ्टिंग करवाना होगा, सीआरए शिफ्टिंग नहीं करवाना होगा। तो एक बचत यहाँ पर ये हो जाती है, क्योंकि सीआरए शिफ्टिंग और सब्सक्राइबर शिफ्टिंग दोनों एक अलग अलग प्रोसेस हैं। वहाँ पर आप सी आर एक जैसे KFINTECH या CAMS से आप आएंगे NSDL में, और यहाँ पर आप एक एम्प्लॉयर से दूसरे एम्प्लॉयर पे जा रहे हैं, या पीओपी से आप डीडीओ डीटीओ पर जाएंगे। वैसे सीआरए शिफ्टिंग में भी आप सीधा डीडीओ पर जा सकते हैं, लेकिन मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप इस पे जाएं। दूसरी चीज़ की ये इसके चार्जेस थोड़ा कम हैं KFINTECH और CAMS की अपेक्षा। मैंने उसे डिटेल एनालिसिस नहीं किया है, लेकिन जो सार्ट में मैंने देखा कि NSDL के चार्जेस थोड़ा कम पड़ते हैं। तो इन दो कारणों से तो मैं कहूँगा कि आप अपना अकाउंट NSDL में ही ओपन करें। फिर भी आपका डिसीजन आपका ही होता है, आपको जो बेस्ट लगे आप उसके साथ जा सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ साथ इसको लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। इस चैनल पर मैं ऐसे यूजफुल कंटेंट लाता रहता हूँ, आपसे कोई भी वीडियो मिस ना होने पाए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी नॉलेज इन्फॉर्मेशन और अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।